नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दोस्त नंदन और आप देख रहे हैं CNDCY नंदन दोस्तों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिस वीडियो में आपको जादा एंपेर की डायोड ब्रीज कनेक्टर के अंदर मैंने आपको बना कर दिखाई थी दोस्तों उस वीडियो को देखने के बाद एक असलम भाई सहाव हैं जिन्होंने मुझे मेल करके पूछा कि भाई सहाव आपने बताई थी कि इस कनेक्टर के अंदर आधे की पोजिटिव साइड उपर और आधे की निगेटिव साइड उपर में रखनी है कुछ इस तरीके से पर मेरे case में जब मेरे पास एक connector आई तो उसके उपर एक diode positive उपर थी और एक negative उपर थी इस तरीके से पूरी की पूरी complete bridge में diode लगी भी थी उन्होंने picture भी कीच कर भेजा हमारे email पे तो भाई साम मैं आपको बता दूँ कि जिस तरीके से मैंने आपको एक paper के उपर आपको दि दिखाई भी थी अगर आपने उस तरीके से उसकी connection करके अगर आप खुद से भी अगर आप उसे देखते तो आपको यह चीजे अच्छे से समझ में आ जाती दोस्तों प्रॉब्लम यह होती है कि आप हमारे वीडियो को skip करकर के देखते हैं तो इस वज़ा से आपको यह problem आ जाएंगी तो इस वीडियो को देखने के बाद काफी सारे दोस्तों के confusion थे सबसे पहला confusion कि सर हम इसे कितनी वोल्टेज को AC करेंट को DC में convert कर सकते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि बेसिकली यह जो डायोट के ब्रिज थी यह ज्याद एंपेर की थी और यह आपकी कितनी भ voltage है आप AC करेंट को DC में इस circuit से आप DC में convert कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद अगला सवाल की इसमें हम जो capacitor यूज करेंगे उसमें polar capacitor क्या होता है तो polar capacitor भाई साब वो होता है जो कि आपने PCB के ओपर देखा होगा जिसमें एक साइड में निगेटिव जैसी धारी बनी हुई ह होती है जैसे वह इलेक्ट्रोलाइटिक कंडेंसर में आपको फिलाल इस वीडियो में आपको किसी भी PCB के उपर जो लगी हुई capacitor होती है वह आपको दिखा देता हूं आप अपने आपकी जितनी आपने voltage AC को DC बनाई है सपोस किजिए आपने 50V AC करेंट को DC में convert की इस से लेके जिरो नहीं एक वोल्ट से लेके आप 440 वोल्ट तकी AC करेंट को DC में convert कर सकते हैं कर सकते हैं आप इससे ज्यादे वोल्ट को भी लेकिन बेसिकली नर्मली आप 440 वोल्ट तक की ही आप इससे DC करें दोस्तों इसके बाद हम चलते हैं अगले confusion पे अगला confusion था कि सर क् इस डायोड ब्रीज को अपने जिनरेटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं जिहां बिलकुल कनेक्ट कर सकते हैं इस तरीके का डायोड ब्रीज ज्यादा तर इस्तवाल होता है आपकी अल्टरनेटर के अंदर वैसे आपकी जहां में भी requirement है ज्यादा ampere AC करेंट को DC में convert करने की वह उन्होंने बोला कि उनकी एक डायोड की positive उपर एक की नीचे एक की उपर एक की नीचे इस system में उनके case में था उनका डायोड प्लेट तो फिलहाल दोस्तों चलिए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से अगर एक positive base उपर हो एक negative base हो फिर भी circuit विलकुल सेम बनती है तो चल आएंगे मैंने आपको दिखाई थी और 40 amp की डायोड ब्रिज मैंने आपको बना कर दिखाई थी ठीक है अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो को देखेंगे तो यह वीडियो आपको काफी अच्छी तरीके से स साइड होती है एक positive एक negative एक positive एक negative होता है यहां पर हम AC supply करते हैं यहां में DC supply मिलती है ठीक इस तिरखे से जहां पर चार diode coverage होता है यहां में भी दो positive base को मैंने यहां पर connect किया है दो negative base को मैंने यहां पर connect किया है एक positive एक negative और यहां भी एक positive एक negative connect होती है यहां यहां में आप AC की supply करते हैं यहां में आपको DC supply मिल जाती है यहां में जैसा की देख सकते हैं यहां भी चार मैंने negative base को एक साथ connect की थी चार positive को मैंने एक साथ connect की थी और यहां में दो positive और दो negative को मैंने इस side में sort किया था दो positive और दो negative को मैंने इस साइड में सौट किया था दोस्तो इसकी complete breeze मैंने आपको उस वीडियो में बना कर दिखाई हुई है आप उस वीडियो को देख सकते हैं और दोस्तो इस वीडियो को खतम होने के बाद आपको display के उपर यहां में आपको दिख जागा इसका link तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं तो जैसा कि असलम भाई के case में था यहां में देख सकते हैं एक की positive base इधर में है एक की negative base इधर में है फिर दूसरी की negative base इधर में है और एक positive base इधर में है तो इसकी connection कैसे हुई, तो जैसा कि connector बिल्कुल same shot था जैसा मैंने shot किया था, ये shot कुछ और भी अलग धंग से हो सकती थी, जैसा कि यहाँ में देख सकते हैं, ये दो पोल आपस में shot है, इसे भी हम इधर में भी लगा सकते हैं, और इधर में भी से लगा सकते हैं, तो यहाँ म ये पोल इसके साथ shot है, तो मैंने इसे इधर के साथ shot किया है, और इन दोनों बीच वाले को एक साथ मैंने shot कर रहा है, थीख है, जैसा कि आप देखें तो आपको breeze बिल्कुल अच्छी तरीके से clear हो जाएगा, जैसा कि यहां देख सकते हैं दो positive side एक तरफ है सेम यहां भी दो positive एक साथ जुड़ी हुई है जैसा कि यहां में देख सकते हैं दो negative एक side जुड़ी हुई है यहां में भी दो negative एक side जुड़ी हुई है यहां में जैसे एक positive और एक negative है वैसे ही यहां में भी एक positive और एक negative sort है और जैसा भी यहां में देख सकते हैं एक negative और एक positive और एक negative sort है सेम यहां में भी एक positive और एक negative sort है तो दोस्तो इसमें अंतर बस इतना है कि जैसा कि यहां में जो अगल बगल में जो दो sort की हुई थी तो इधर में positive की supply मिलती थी आपको इस type की अगर bridge मिलती है तो आपकी positive base जैसा कि इस condition में ये बीच वाली बन रही है negative इस किनारे वाली बन रही है और AC current की supply हमें इस type में करनी है जैसा कि देख सकते हैं यहां में एक positive और एक negative यहां में short है और यहां में जैसा कि यह पोल है negative और यह पोल है negative तो इस किनारे वाली जो यह पोल है तो यह बन जाएगी हमारी negative और जैसा कि बीच वाली दोनों पोल positive है डायोड की तो यहां में जो बीच में यह पट्टी से अप sort देख रहे हैं अगर आप इस टाइप से अगर आप इसकी connection को करकर देख लेते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आ जाता कि इसमें positive कौन सी है और negative कौन सी है कई सारे case में क्या होता है कि दो अगल बगल में भी short की हुई होती है जैसा कि दो यहां यहां में short की हुई है और दो एक एक को छोड़ छोड़ कर sort किया हुआ होता है तो फिलहाल आपको यह बिल्कुल आप confused ना हो कि दो positive आपको एक साथ में एक तरफ मिल जाए यह कैसे भी हो सकती है हर लोग अपने जरुद के हिसाब से या फिर उन्हें जैसे काम करने में अच्छा लगता है वो उस हिसाब से अपने काम को करते हैं तो अगर आपका यह confusion है तो आपका यह confusion clear हो गया तो फिलहाल मैं आप मेरे पास है कुछ डायोट तो चलिए हम इसे भी twist करके और आपको complete इसकी connection हम आपको डायोट की ब्रीज के साथ दिखाते है तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि इस डायोट की ब्रीज हमारी हो चुकी है complete जैसा कि यहां में देख सकते हैं यह एक negative base इधर है negative base इधर है और इन दोनों पोल को आपस में यहां पे short की गई है तो यहां में हमारी supply आएगी negative की और जैसा कि देख सकते हैं बीच में दोनों हैं हमारी positive तो यहां में positive की supply मिल जाएगी जैसा कि यहां में एक positive और एक negative तो यह एक AC supply हम यहां में करेंगे और एक positive और एक negative तो एक AC current की supply हम यहां में करेंगे तो दोस्तो complete breeze ऐसा ही होता है बच्ची बाद दोस्तो polar capacitor क्या होता है जैसा कि देख सकते हैं इस auto cut board के उपर यहां पे लिखा है 50 volt का capacitor यहां में जो धारी लगी हुई है यह negative बाली पोल है तो यह capacitor के negative पोल होती है और यह positive पोल होती है तो अपने requirement के हिसाब से voltage की decide कर सकते हैं लेकिन फिलहाल इस generator set के अंदर जो यह diode bridge लगती है इसके अंदर capacitor का कोई इस्तमाल नहीं होता है तो दोस्तों फिलहाल कि इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए बबाई अपना ध्यान रखिएगा सब्सक्राइब करें AC & DC वाइनदन चैनल को और बेल आइकन को दवाएं लेटेस्ट टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए